Hello students, welcome back in Johari Paathshala by Amit Johari sir. Reflection of light का आज हम सेकंड लेक्चर करेंगे, reflection by spherical surfaces. First lecture में मैंने रिफ्लेक्शन का इंट्रोडक्शन, लाइट का इंट्रोडक्शन और रिफ्लेक्शन बाय प्लेन सरफेस से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की हुई हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लीज़ लाइट सीरीज में उसका पहला लेक्चर भी देखें, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आज शुरू करते हैं रिफ्लेक्शन बाय स्फेरिकल सरफेसेस। तो इसको हेडिंग दे देते हैं लाइट टॉपिक के under second lecture, reflection by spherical surface. First of all जो क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है कि sir reflection by plane surface हो रहा था, why we need spherical surface? तो कई समय सोचते हैं शायद चेंज के लिए किया होगा, ऐसा नहीं है। प्लेन मिरर के केस में जो रिफ्लेक्शन आता है उसमें एक ड्रॉबैक आती है, जो भी इमेजेस फॉर्म होती हैं वो सेम साइज की होती हैं। मतलब अगर मुझे कभी इमेज का साइज कम करना हो या कभी ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा बनाना हो तो वो फैसिलिटी मुझे प्लेन मिरर प्रोवाइड नहीं करता है। वो इमेज का साइज वही बनाएगा जो आपकी ऑब्जेक्ट का साइज होगा। इस वजह से, इस ड्रॉबैक की वजह से मुझे स्फेरिकल मिरर की तरफ शिफ्ट होना पड़ता है। इन अदर वर्ड्स अगर मैं बोलूं कि प्लेन मिरर से जो मुझे मैग्निफिकेशन मिलती है वो कितनी होती है, वन। उसमें मैग्निफिकेशन में मैं टू टाइम्स या हाफ, मतलब साइज ऑफ इमेज को बड़ा बनाना एज कंपेयर टू ऑब्जेक्ट या छोटा बनाना, वो नहीं कर पाता हूं। उसकी वजह से जो मेरा शिफ्टिंग हुआ है प्लेन की जगह स्फेरिकल सरफेसेस सर, इस रीजन की वजह से। अब आते हैं what is spherical surface. अगर मान लीजिए ग्लास का ये स्पीयर मेरे पास है जो बोर्ड पे आपको सर्कल लग रहा होगा, but actually it is a sphere of glass. अगर मैं इसके पार्ट्स को कट कर लूं तो ये पार्ट मेरे पास ऐसे करके आ जाएंगे। इन पार्ट्स को बोलते हैं स्फेरिकल मिरर्स। इन पार्ट्स को बोलते हैं स्फेरिकल मिरर। स्फेरिकल वर्ड इसलिए जुड़ा है because these part are cut from the spherical surface, इसलिए इनको स्फेरिकल मिरर्स बोला जाता है। स्फेरिकल सरफेस जो आपको बोर्ड पे दिखती है वो प्लेन दिखती है, वैसे ये आप ऐसे देख सकते हैं, ऐसी होती है ये स्फेरिकल सरफेसेस, प्लेन नहीं होती है, स्पीयर का एक पार्ट होती है तो आपको ऐसी प्लेट की तरह दिखेगी नॉर्मल लाइफ में। अगर आपको देखना है तो कहीं बड़ी बिल्डिंग में जब अंडरग्राउंड पार्किंग प्रोवाइड की जाती है तो वहां पे बड़े बड़े ग्लास के शीशे लगाए जाते हैं।
बड़े बड़े ग्लास के शीशे लगाए जाते हैं कॉन्वेक्स मिरर के, तो आप देखोगे बल्जिंग आउट सरफेसेस हो जाती है। वो इसलिए लगाए जाते हैं कि दूर से कोई गाड़ी आ रही हो तो इस साइड आने वाली गाड़ी को पार्किंग में, इस साइड आने वाली गाड़ी, दोनों आपस में ड्राइवर देख सकते हैं उस शीशे के अंदर, उस मिरर के अंदर जो स्फेरिकल कॉन्वेक्स मिरर लगा हुआ है, और एक्सीडेंट होने के चांसेस खत्म हो जाते हैं। ठीक है जी, तो इन्हें कहते हैं हम स्फेरिकल मिरर्स। ये दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से होते हैं ये? एक होते हैं ये कॉन्केव मिरर और एक होते हैं कॉन्वेक्स मिरर। सर कैसे पता पड़ेगा कौन सा कॉन्वेक्स है और कौन सा कॉन्केव है? This difference is created by कि कौन सी साइड को आपने पॉलिश किया है। आपके पास ये टुकड़ा मिला, अगर इसमें आपने आउटर साइड को पॉलिश कर दिया है तो ये बन जाएगा कॉन्केव मिरर। अगर आपने आउटर साइड को पॉलिश किया हुआ है, आउटर साइड को, आउटर साइड आप कैसे पहचानोगे? ऐसी साइड जो बल्जिंग आउट है, ऐसी साइड जिसका पेट बाहर निकला हुआ है। बल्जिंग आउट मींस जो बाहर की तरफ फूली हुई सरफेस है। अगर आपने उस स्वेल्ड सरफेस को, बल्जिंग आउट सरफेस को पॉलिश किया है तो वो कॉन्केव मिरर देगा। लेकिन आपने अगर आपका मिरर ऐसा है तो आराम से दिख जाता है कि ये बल्जिंग इन वाली सरफेस है, बल्जिंग इन वाली सरफेस यानी अंदर वाली सरफेस। अगर आपने उसको पॉलिश कर दिया है तो ये बन जाएगा आपका कॉन्वेक्स मिरर। तो इस तरह से डिफरेंस क्रिएट होता है ऑन पॉलिशिंग कि आपने बल्जिंग आउट सरफेस को पॉलिश किया है कॉन्केव मिरर दे देगा, और बल्जिंग इन साइड को पॉलिश किया है तो वो कॉन्वेक्स मिरर दे देगा। कॉन्केव मिरर को हम डायरेक्टली बोलते हैं कन्वर्जिंग मिरर, क्योंकि ये लाइट रे को कन्वर्ज करता है, इसलिए इसको कन्वर्जिंग मिरर बोलते हैं। और कॉन्वेक्स मिरर को हम बोलते हैं डाइवर्जिंग मिरर, क्योंकि ये आने वाली इंसिडेंट रे को आफ्टर रिफ्लेक्शन डाइवर्ज कर देता है। कन्वर्ज और डाइवर्ज का मतलब क्या होता है? ये दो पेन, ये दो मार्कर आप देख रहे होंगे, ये अभी पैरेलल आ रहे हैं। अगर मेरा कन्वर्जिंग होगा तो ये आपस में आफ्टर रिफ्लेक्शन इनको ऐसे मीट करा देगा। ये आप देख सकते हैं, ये ऐसे थे। कन्वर्जिंग मतलब आप रोड पर ट्रेवल करते हैं तो कई बार लिखा होता है ना आगे, रोड आपस में जाके कन्वर्ज होने वाली है, तो ट्रैफिक ऐसे जाने के बाद ऐसे मिलने वाला है, तो आराम से गाड़ी चलाएं। कन्वर्जिंग मींस कोई दो रे ऐसे जा रही थी, आफ्टर रिफ्लेक्शन वो ऐसे जाके मिलने वाली हैं, this is called converging.
दूसरी बात डाइवर्जिंग, कोई दो ऐसे जा रही थी, अब वो एक दूसरे से और दूर चली जाएंगे, this is called diverging rays. तो जो कॉन्केव मिरर है वो रेज को कन्वर्ज करता है, एक दूसरे के पास लेके आता है। जो कॉन्वेक्स मिरर है वो डाइवर्जिंग मिरर है, रेज को आपस से दूर कर देता है। डाइवर्ज, कन्वर्ज, ठीक है। तो ये दो मिरर हमारे पास होते हैं। मिरर हमारे पास कॉन्वेक्स हो या कॉन्केव हो, उनके जो पैरामीटर्स होते हैं वो फिक्स्ड हैं दोनों के लिए। तो अब हम बात करते हैं इनके पैरामीटर्स की कि कौन कौन से फिजिकल क्वांटिटीज होती हैं और पैरामीटर्स होते हैं जो इनको डिफाइन करते हैं। सबसे पहला पैरामीटर होता है centre of curvature. Centre of curvature जिसको हम सी से डिनोट करते हैं। सी मतलब centre of curvature of the mirror. वो सी क्या होता है? इस स्पीयर से, जिस स्पेरिकल स्पीयर से, स्पेरिकल ग्लास स्पीयर से मैंने इन पार्ट को कट किया है, उनका जो सेंटर रहा होगा that is called the centre of curvature of spherical mirrors. तो अगर मैं देखूंगा इसके लिए, इन दोनों के लिए अगर ये सेंटर है, इसको मैं बोलूंगा तो देखो इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर ये रहा, इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर ये रहा। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर क्लियर हो गया, the centre of that sphere from which you have cut these parts. Second आते हैं पोल पर। पोल मतलब होता है उस मिरर सरफेस का, जो स्पेरिकल मिरर है उसी का ज्योमेट्रिकल सेंटर, जो उसी पे लाई करेगा, इसको बोलते हैं pole. The geometrical centre of that spherical part only, जो कट करके बनाया गया है कॉन्केव पार्ट या कॉन्वेक्स पार्ट, उसी का ज्योमेट्रिकल सेंटर होता है पोल। फिर आते हैं तीसरी चीज पर, एक ऐसी लाइन जो पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती हुई जा रही हो, उस लाइन को हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। उस लाइन को क्या बोला जाता है? Principal axis. The line which passes through the optical pole, centre of curvature is called principal axis. Principal axis इस मिरर को दो हाफ में डिवाइड कर देती है, अपर हाफ और लोअर हाफ में, ठीक है। फिर हम आते हैं फोकस पर। अगर मैंने अपना ये कॉन्केव मिरर बना लिया है, आउटर बल्जिंग आउट जो साइड है उसको पॉलिश करके, ये प्रिंसिपल एक्सिस हमने समझा, ये ज्योमेट्रिकल सेंटर जो पोल होता है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर जिसका ये पार्ट था उसका सेंटर, इन दोनों का जो मिड पॉइंट होगा ज्योमेट्रिकली, जो सी और पी का मिड पॉइंट होगा वो कहलाता है फोकस।
Focus को डिफाइन करने के लिए we have one more technical definition. When rays come parallel to the principal axis, when rays come parallel to the principal axis, after reflection it passes through focus, or if it is a convex mirror it appears to pass through focus. तो उसका भी केस देख लेते हैं, उसके भी फोकस को डिफाइन कैसे करेंगे। उसमें appears to pass होगा, ये उसका पोल है, ये उसका सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये उसकी फोकल लेंथ, उसका बल्जिंग इन पार्ट पॉलिश्ड होता है। तो ये बन गया आपका कॉन्वेक्स मिरर। इसमें फोकस कैसे डिफाइन करेंगे कि when ray coming out of coming parallel to the principal axis it appears to pass through focus. It appears to pass through का मतलब ये हुआ कि ये फोकस से पास तो नहीं होगी, it appears to pass, उसी डायरेक्शन में ये ऐसे चली जाएगी उसी तरफ। रिफ्लेक्शन हो रहा है ना, ये उसी मीडियम में उसको वापस जाना है, और उस मीडियम में वापस जाती है तो वो उसी लाइन के अलोंग जाती है जो फोकस से पास हो रही है। इसलिए मैंने अपनी डेफिनेशन में यूज किया focus is that point on the principal axis at the mid point between centre of curvature and pole, कि when ray of light comes parallel to the principal axis, passes through the focus or appears to pass through the focus, that point is called focus. Is that clear? Passes through the focus for concave mirror जिसमें really pass कर रही है, appears to pass through the focus convex mirror, उसमें actually pass नहीं कर रही है but उस लाइन के ही along जा रही है जिससे focus pass होता है। क्लियर हो गया ये तीसरी डेफिनेशन, सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया, पोल हो गया, फोकस हो गया। अब आते हैं हम फोकल लेंथ पर। The length, सारी लेंथ जो कॉन्वेक्स आपको स्पेरिकल मिरर में मेजर करनी है वो सारे डिस्टेंसेस, सारे पैरामीटर जो आप मेजर करते हैं वो सब पोल को रेफरेंस लेके करते हैं। सारे डिस्टेंसेस पोल से मेजर करेंगे। तो पोल से लेके फोकस तक का डिस्टेंस जो होता है वो होता है फोकल लेंथ। पोल से लेकर जो सेंटर ऑफ कर्वेचर तक का डिस्टेंस होता है वो होता है रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो हमारे पास एक डिस्टेंस आ गया फोकल लेंथ, दूसरा डिस्टेंस आ गया रेडियस ऑफ कर्वेचर। इन दोनों में भी एक रिलेशन होता है। यहां पर आप देख सकते हो फोकस राइट हैंड साइड पर है और ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर। कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर में एक बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस आप नोटिस कर रहे होगे, कॉन्केव मिरर का फोकस जो है वो लेफ्ट हैंड साइड पर है और कॉन्वेक्स मिरर का फोकस जो है वो राइट हैंड साइड पर है। यह भी आपको मैं साइन कन्वेंशन जब बताऊंगा उसमें बहुत इंपॉर्टेंटली काम आएगा, न्यूमेरिकल्स में भी बहुत इंपॉर्टेंटली काम आता है because सारी नोन क्वांटिटी को हमको साइन के साथ पुट करना पड़ता है। ठीक है, चलो पहले हम अपने इस टॉपिक पर वापस आ जाते हैं।
कि फोकस और रेडियस ऑफ कर्वेचर में एक रिलेशन होता है कि focus is equal to half of radius of curvature. Focus radius of curvature के बिल्कुल हाफ रहता है। मैंने अपनी पहली डेफिनेशन में जब फोकस को डिफाइन किया था, ज्योमेट्रिकली किया था, it is the mid point between centre of curvature and pole. तो अगर मिड पॉइंट है तो उसका हाफ हुआ। यस, अगर आप बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं तो हो सकता है एक टू या थ्री मार्क का क्वेश्चन आपको मिले जिसमें आपसे वो प्रूव करवाएं कि prove that focus is half of radius of curvature. तो चलिए इसको प्रूव कर लेते हैं। इसको प्रूव करने के लिए मैं एक छोटा सा डायग्राम बना लेता हूं। उस डायग्राम में आपको एक और अच्छी चीज समझ में आ जाएगी। ये पोल हो गया, ये फोकस हो गया, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया। सेंटर ऑफ कर्वेचर से जो भी लाइन आप मिरर को ज्वाइन करोगे वो नॉर्मल टू the mirror होती है, ये आप हमेशा याद रखना। मैंने कहा ना एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन भी अपन ड्रॉ कर लेंगे, वो इंपॉर्टेंट कंक्लूजन यही है कि the line from centre of curvature to the mirror is always normal to the mirror. जो हम नॉर्मल की बात कर रहे थे ना प्लेन सरफेसेस के लिए, वही ये नॉर्मल है। तो ये है वो नॉर्मल। अगर मैंने ऐसी लाइन ज्वाइन कर दी जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होके जा रही है, this will act as a normal for the reflecting surface के लिए। तो अब मेरे पास मान लो एक ऐसी इंसिडेंट रे आती है, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंट हो गया, the angle between the incident ray and the normal जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से जाता है। सिंस रेस पैरेलल आ रही हैं तो ये फोकस से पास होती हुई जाएगी, ठीक है जी। Angle of incidence is equal to angle of reflection by the law of reflection. तो मैंने उसको आई लिया तो इसको भी आई ले लिया, करेक्ट है ये बात, ठीक है। अब अगर आप देखोगे ये जो रे है इसको नाम दे देते हैं O M. O M रे और प्रिंसिपल एक्सिस जो है वो आपस में पैरेलल हैं। Principal axis and ray O M is parallel to each other. और ये जो लाइन है एम सी ये ट्रांसवर्सल की तरह एक्ट कर रही है। तो ये जो एंगल है वो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गया जो इस एंगल के इक्वल होना चाहिए। ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हो गए, तो ये भी आई हो गया। क्लियर है? अब आप यहां पर मैथमेटिक्स थोड़ा यूज करेंगे। मैथमेटिक्स में एक प्रॉपर्टी होती है ट्रायंगल्स के लिए कि exterior angle is always equal to sum of the other two interior angle. In triangle C M F, अगर मैं ट्रायंगल सी एम एफ की बात कर रहा हूं तो ये जो एंगल है एक्सटीरियर एंगल है, और एक्सटीरियर एंगल इन दोनों के सम के इक्वल होगा, तो ये एक्सटीरियर एंगल कितने का आ जाएगा, टू आई का। ये बात मेरी क्लियर है आपको? बिल्कुल सही बात है। तो प्रूविंग करने के लिए आपको ये डायग्राम एक्यूरेट बनाना बहुत जरूरी है। दूसरी बात, एम से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देते हैं यहां पर, और ये जो डिस्टेंस मैं ब्लैक से कर रहा हूं ना पी तक का, नॉर्मल लाइफ में बोर्ड पे तो आपको ये बहुत ज्यादा दिख रहा होगा, नॉर्मल लाइफ में कर्वेचर इतना होता नहीं है, तो ये डिस्टेंस ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है। तो इसी को हम पी बोल सकते हैं, इस पॉइंट को ही हम पी बोल सकते हैं। तो यही पॉइंट को, यही पोल है इसका। तो अब मैं यहां पर लगाता हूं in triangle C M F, sorry in triangle, in right angle triangle C M C P. मैंने एम सी पी एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया। इस ट्रायंगल में अगर मैं लगाऊंगा टेन आई, टेन थीटा का डेफिनेशन क्या होता है, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। अपोजिट है एम पी और एडजेसेंट है सी पी। एम पी को एज it is लिखा रहने देते हैं, और सी पी क्या है, सी पी है रेडियस ऑफ कर्वेचर। सी पी क्या है, रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो यहां पर लिख देते हैं आर। ये बन गई मेरी फर्स्ट इक्वेशन। फिर आते हैं, या इसको फर्स्ट इक्वेशन नहीं बनाते हैं, अब हम बोल सकते हैं कि फॉर स्मॉल एंगल्स के लिए टेन और साइन में एक चीज होती है, क्योंकि ये सारे एंगल बहुत स्मॉल रहेंगे क्योंकि कर्वेचर इतना ज्यादा नहीं होता है। तो for small angles tan theta is equal to theta almost. तो मैंने बोला I equals to हो गया एम पी अपॉन are. अब इसको अपन फर्स्ट इक्वेशन ले सकते हैं। स्मॉल एंगल्स के लिए आप हमेशा याद रखते हैं साइन थीटा और टेन थीटा में ये प्रॉपर्टी होती है, कॉस में नहीं, कि sine theta equal to theta हो जाता है, tan theta equal to theta आप लिख सकते हैं फॉर स्मॉल एंगल्स के लिए, और ये सारे एंगल्स बहुत स्मॉल हैं। अब यही काम हम करते हैं in triangle M F P में। एम एफ पी में आपका क्या है, tan two i which should be equal to opposite upon adjacent, M P upon F P, M P as it is, F P क्या है, फोकल लेंथ, एफ पी क्या है, फोकल लेंथ। तो मैंने वहां वैल्यू रख दी। फिर वही कॉन्सेप्ट यूज करूंगा स्मॉल एंगल्स के लिए, तो मेरा टू आई मिल जाएगा मुझे M P upon F, ये आ गई मेरी सेकंड इक्वेशन। अगर अब मैं सिंपल मैथमेटिक्स लगा के कंपेयर कर लूं फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को, देख लो आप, इसमें आई की value M P upon R है, इसमें टू आई की value M P upon F है। तो मैं फर्स्ट इक्वेशन से सेकंड इक्वेशन में आई की वैल्यू पुटअप कर देता हूं, तो टू इंटू आई, आई मुझे एम पी अपॉन are मिल गया, और टू I equals to क्या है, M P upon F. M P M P cancelled out हो गया। ये देखो एम पी और एम पी को मैंने कैंसल्ड आउट कर दिया, तो मुझे क्या मिला, two upon R equal to one upon F. This implies two F is equal to R, we can say R और F is equal to R by two. यही प्रॉपर्टी मैंने आपको बताई थी कि फोकस जो होता है वो बिल्कुल मिड पॉइंट पे होता है, पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। मतलब जो फोकल लेंथ होती है वो बिल्कुल डबल होती है रेडियस ऑफ कर्वेचर के। तो बोर्ड्स के लिए, फॉर बोर्ड स्टूडेंट्स, ये डेरिवेशन काफी इंपॉर्टेंट है। मेंस, नीट, एडवांस के लिए उनकी ये जानकारी उनको काफी रहती है, उसको डेरिवेशन का ज्यादा यूज नहीं है। बट डेरिवेशन सीखना मैं हमेशा बोलता हूं एक अच्छी बात रहती है। डेरिवेशन सीखने से आपको क्या रहता है, एक इनसाइड व्यू मिल जाता है कि हमारे पास अच्छा मैं ऐसा भी कर सकता हूँ, तो ठीक है। तो ये आपका पूरा हुआ स्फेरिकल के मैंने पूरे पैरामीटर्स आपको बताए, क्या क्या पैरामीटर्स होते हैं। हम लोगों ने रिलेशन दिया फोकल फोकल लेंथ और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में, उसको प्रूव भी किया। ठीक है, अब लेक्चर के सेकंड पार्ट पे आगे बढ़ते हैं कि आखिर कॉन्वेक्स मिरर है या कॉन्केव मिरर है, कोई भी स्फेरिकल मिरर है, आप इसको यूज तो इमेज फॉर्मेशन के लिए ही करोगे ना। तो अब इसकी इमेज फॉर्मेशन कैसी होगी वो अपन देख लेते हैं। तो मैं यहां से थोड़ा रब कर लेता हूं। अब अपन चलते हैं इसकी इमेज फॉर्मेशन पर। चाहे वो कॉन्वेक्स मिरर हो चाहे वो कॉन्केव मिरर हो, इन सबका काम एक ही है। अब आपको इमेजेस फॉर्म करनी है, उस पर से क्या फॉर्म करनी है, इमेजेस। तो इमेजेस आप कैसे फॉर्म करोगे, उसके कुछ ना कुछ रूल्स तो होंगे ना, रूल्स टू फॉर्मेशन इमेजेस। तो हम यहां हेडिंग डाल देते हैं rules for the formation of images, rules for image formation. और इमेज फॉर्मेशन किसका हो रहा है, स्फेरिकल मिरर्स का। प्लेन मिरर का तो हम फर्स्ट लेक्चर में कर चुके हैं। फर्स्ट रूल पे चलते हैं इमेज फॉर्मेशन के।
First rule के अकॉर्डिंग जो हमने अभी यूज भी किया in the definition of focus, अगर मान लो ये कॉन्केव मिरर है जिसमें बल्जिंग आउट सरफेस पॉलिश्ड है, ये उसकी प्रिंसिपल एक्सिस, ये पोल और ये उसका फोकस, ये उसका सेंटर ऑफ कर्वेचर। अगर कोई भी लाइन पैरेलल आती है प्रिंसिपल एक्सिस के तो वो हमेशा फोकस से पास होती हुई जाएगी after reflection. This is the first rule for the image formation. आपको इमेज फॉर्मेशन के मैं रूल्स बता रहा हूं। तो पहला रूल है कि कोई भी लाइन अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो फोकस से पास होती हुई जाएगी। अगर यही मिरर कॉन्वेक्स मिरर होता, यही मिरर कॉन्वेक्स मिरर होता तो इसमें डायरेक्टली पास ना होते हुए कोई भी रे आती तो after reflection it appears to pass through focus. मतलब उस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस से आप फोकस के डॉटेड लाइन खींचते और उसी के अलोंग ये रिफ्लेक्ट हो जाती थी। Because we know that and we have discussed that कि convex mirror is a diverging mirror. हम पॉलिशिंग दिखा देते हैं वरना कंफ्यूजन हो जाएगा कि ये ट्रांसपेरेंट सरफेस है। पॉलिशिंग दिखाना बहुत जरूरी है क्योंकि एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस में और एक रिफ्रैक्टिंग सरफेस में डिफरेंट ही पॉलिश का होता है। अगर आप पॉलिश नहीं करेंगे तो वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। तो कॉन्वेक्स मिरर के केस में it does not passes through the focus, it appears to pass through the focus. Appears to pass through focus मतलब उस लाइन के अलोंग जाएगी, but it is a diverging mirror तो उसको रे को डाइवर्ज कर देगी वो। ये है फर्स्ट रूल। सेकेंड रूल क्या है? सेकेंड रूल ये बोलता है, अगर इस केस में मैं इसी को रब कर लेता हूं, ये मैं सेकेंड रूल बता रहा हूं अब आपको। सेकेंड रूल में अगर कोई भी रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होकर मिरर पे इंसिडेंट होती है, तो जैसा मैंने अपने पूरे लेक्चर में आपको बता रहा हूं कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से कोई भी लाइन मिरर को जाएगी तो वो हमेशा नॉर्मल टू the surface होगी। और रिफ्लेक्शन में हम ये बात जानते हैं कि अगर कोई भी रे नॉर्मली इंसिडेंट होती है तो उसका एंगल ऑफ इंसिडेंस जीरो होता है, तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो होगा, मतलब वो वैसी की वैसी वापस आ जाएगी। इसको बोलते हैं retracing of the path, second rule. इस केस में इस केस में भी आप ऐसे ही लोगे। अगर कोई रे जा रही है सेंटर ऑफ कर्वेचर की डायरेक्शन में, जैसे ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है तो इससे डॉटेड लाइन ले लेते हैं अपन कि अगर कोई रे ऐसे आ रही होगी इस तरफ मैं डार्क लाइन इसलिए बना रहा हूं क्योंकि एक्चुअली में रे इस तरफ ही है, ऑब्जेक्ट इस तरफ ही है। Along the centre of curvature की लाइन पे जाएगी तो it will retrace its path, वो अपने पाथ को रिट्रेस कर लेगी, क्योंकि जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लाइन मिरर पे ज्वाइन होती है वो नॉर्मल की तरह एक्ट करती है, और कोई भी लाइन नॉर्मल के अलोंग अगर इंसिडेंट होगी तो वो नॉर्मल के अलोंग ही वापस चली जाएगी। रिट्रेस इट्स पाथ बोलते हैं इसको। फिर आते हैं इसके थर्ड रूल पर। थर्ड रूल में आप क्या करते हैं, मैं अलग बना लेता हूं। अब थर्ड रूल में आप क्या कर रहे हैं, पहले कॉन्केव मिरर की देख लेते हैं। Focus, centre of curvature and pole. अगर कोई भी रे फोकस से पास होके जाएगी, इंसिडेंट रे अगर फोकस से जा रही है तो after reflection it will become parallel to the surface, it will become parallel to the principal axis. अगर इंसिडेंट रे फोकस से पास होके मिरर पे इंसिडेंट होगी तो after reflection it will become parallel. Rule बिल्कुल सिंपली आप समझ सकते हैं। अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर से मैं लाइन ड्रॉ करता हूं तो वो नॉर्मल होता है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हो गया, दोनों इक्वल होते हैं। और वही रूल को, इसी रूल को अगर कॉन्वेक्स मिरर के केस में समझा जाए तो मैं यही कर लेता हूं उसको कि अगर कोई रे फोकस से पास होती हुई जाएगी, मतलब ऐसे जाएगी, तो after reflection it will become parallel to the surface, वो पैरेलल हो जाएगी सरफेस से। ठीक है, these are the three rules for the image formation of the convex और कॉन्केव मिरर। आप जब इमेज फॉर्म करते हैं तो इन तीन में से कोई भी दो बेस्ट रूल जो आपको लगता है वो आप ले लीजिए। फर्स्ट रूल काफी सिंप्लीफाइड है, जब आप रे पैरेलल जाके फोकस से पास होती है वो तो यूज करिए ही, इन दोनों में से कोई एक रूल चूज कर लीजिए, या कई बार एक या कई बार दूसरा, जो भी आपकी सूटेबिलिटी हो उसके अकॉर्डिंग आप सारी इमेज फॉर्मेशन कीजिए। इमेज क्या होती है? इमेज वो पॉइंट होता है जहां पर रिफ्लेक्टेड रे इंटरसेक्ट करती हैं और अपीयर्स टू इंटरसेक्ट होती हैं। अब मैंने ये दो बातें बोली, अगर वो रियली में इंटरसेक्ट कर रही हैं तो that is real image. अगर दो रे वाकई में इंटरसेक्ट कर रही हैं आफ्टर रिफ्लेक्शन इस तरह से, तो अरे ये तो वाकई में इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो ये बन जाएगी मेरी रियल इमेज जो हमेशा इन्वर्टेड होगी। Inverted means upside down, upside down means अगर ये ऑब्जेक्ट है अपसाइड डाउन, बिल्कुल उल्टा दिखेंगे आप। तो अगर मेरी रियल इमेज बनाएंगे तो मेरा सिर नीचे चला जाएगा और पैर ऊपर आ जाएगा, शीर्षासन बना देंगे अपन।
<coughs> लेकिन अगर रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन ऐसी हैं, इस डायरेक्शन में प्रोसीड कर रही हैं, तो आप देख सकते हो इस डायरेक्शन में तो ये कभी नहीं मिलने वाली, डाइवर्जिंग रेज हैं। तो इनको हम पीछे की तरफ ऐसे रिट्रेस करते हैं और तब देखते हैं इनका इंसिडेंट, इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, जो कि मुझे यहां पर ये मिला। तो इस केस में rays are not actually meeting, they are appears to meet on back tracing. This type of images is called virtual images, जो कि हमेशा इरेक्ट होंगी। वर्चुअल इमेजेस हमेशा इरेक्ट होंगी। तो अगर ये ऑब्जेक्ट है और यही इसकी इमेज है तो ये है वर्चुअल इमेज जो हमेशा इरेक्ट होती है। अगर ये ऑब्जेक्ट है और ये इसकी इमेज है तो ये है रियल इमेज, क्योंकि रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होती है। I hope आपको rules for the formation of image और रियल और इन्वर्टेड इमेज में, रियल और वर्चुअल इमेज में डिफरेंस समझ में आया होगा। इमेजेस आप घर पे ड्रॉ करें, आप इजीली कर पाएंगे अगर ये रूल्स को अच्छे से फॉलो करेंगे तो। अब हम आते हैं अपने next topic sign convention, which is very important. Sign convention अगर आप गलत कर दोगे ना तो आपके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स के आंसर रॉन्ग आएंगे और आपको प्लस फोर जहां मिलने चाहिए थे वहां पर माइनस फाइव मिल जाएगा अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है। तो अब हमारी हेडिंग है जो सबसे इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल के लिए, साइन कन्वेंशन, कि आखिर साइन कन्वेंशन कैसे लिए जाएं। साइन कन्वेंशन में अगर आप एक स्मॉल चीज को फॉलो अप करते हुए चलें जो है कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, आपसे गलतियां नहीं हो सकती। ये आपका मिरर है, मैं यहां लिख देता हूं, ये आपका मिरर है। तो मिरर के एक डिस्टेंसेस होते हैं आपके लेफ्ट हैंड साइड में। चलिए पहले इसकी प्रिंसिपल एक्सिस डोनेट ड्रॉ कर लेते हैं, जिससे मैं जो बोल रहा था ना कार्टेशियन सिस्टम, वो आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। तो ये है इसकी प्रिंसिपल एक्सिस और ये रहा मिरर। मिरर के जो भी डिस्टेंसेस लेफ्ट साइड में होंगे वो हमेशा नेगेटिव लिए जाएंगे। जो डिस्टेंसेस लेफ्ट साइड में होंगे वो हमेशा नेगेटिव लिए जाएंगे, ठीक है। और जो डिस्टेंसेस पॉजिटिव साइड में होंगे, राइट साइड में होंगे, वो <coughs> पॉजिटिव लिए जाएंगे। दूसरी बात, अगर कोई भी डिस्टेंसेस अपराइट डायरेक्शन में है, सॉरी कोई भी डिस्टेंसेस अगर इस ऊपर की साइड में है प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर हैं। इसमें बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना लेफ्ट और राइट का। अगर आप हाइट मेजर कर रहे हो तो इसमें आपको देखना है प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर या नीचे, इसमें राइट और लेफ्ट नहीं देखना है। तो इसमें चाहिए तो मैं यहां पर भी बना देता हूं, तो वो डिस्टेंसेस पॉजिटिव होते हैं, वो डिस्टेंसेस पॉजिटिव होते हैं। फिर बोल रहा हूं वर्टिकल डिस्टेंसेस जब मेजर करेंगे उसका साइन कन्वेंशन राइट और लेफ्ट पे डिपेंड नहीं करेगा। राइट और लेफ्ट का फंडा हॉरिजॉन्टल डिस्टेंसेस में काम आता है। हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में लेफ्ट वाले डिस्टेंस नेगेटिव, राइट वाले पॉजिटिव। लेकिन जब आप वर्टिकल डिस्टेंस करते हो, वर्टिकल को हम बोलते हैं स्टैंडिंग लाइन, जब स्टैंडिंग लाइन के डिस्टेंस कर रहे हैं तो प्रिंसिपल एक्सिस को आपको अपना स्टैंडर्ड लेके चलना है। अगर उसके ऊपर है तो पॉजिटिव और अगर उसके नीचे है तो भैया नेगेटिव डिस्टेंस हो जाएगा। इसका एक एग्जाम्पल कर लेते हैं। अगर ये ऑब्जेक्ट आपने रखा, ये ऑब्जेक्ट की हाइट है, अगर उसकी रियल इमेज बनी तो रियल इमेज कुछ इस तरह बनेगी, इन्वर्टेड हाइट ऑफ इमेज, जो कि नेगेटिव हो जाएगी, क्योंकि भाई वर्टिकल डिस्टेंसेस हैं, वर्टिकल डिस्टेंसेस का स्टैंडर्ड होता है प्रिंसिपल एक्सिस। अगर वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे हैं तो नेगेटिव हैं, उनमें रेड राइट और लेफ्ट का फंडा नहीं होता। राइट और लेफ्ट का फंडा होता है हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस में, मतलब स्लीपिंग लाइन में। जो स्लीपिंग लाइन के डिस्टेंसेस होते हैं अलोंग the principal axis वाले, उनमें राइट और लेफ्ट देखना है। जो वर्टिकल डिस्टेंसेस है perpendicular to the principal axis वाले, उनमें एबव the principal axis और बिलो the principal axis देखना है। Above the principal axis positive, below the principal axis negative. Clear है ये फंडा? चलिए अब इसके लास्ट पार्ट पे चलते हैं, जिसको बोलते हैं मिरर इक्वेशन, मिरर फॉर्मूला, जिस भी नाम से आपको बुलाना हो। मैं इसको मिरर इक्वेशन या मिरर फॉर्मूला दोनों लिख देता हूं। साइन कन्वेंशन में बिल्कुल कंफ्यूजन मत रखना। मैं साइन कन्वेंशन को एक बार और रिपीट कर देता हूं। जो मैंने राइट और लेफ्ट के लिए बोला, वो राइट और लेफ्ट पहली बार तो अगर मुझे आप मिरर मान लें मेरी सेंट्रल एक्सिस को, तो मेरा ये कौन सा साइड हुआ? मेरे लिए तो ये लेफ्ट है, आपके लिए राइट हो रहा होगा। तो मेरे राइट हैंड पे पॉजिटिव, लेफ्ट हैंड पे नेगेटिव। लेकिन किन डिस्टेंसेस के लिए? ऐसे डिस्टेंस जिनको मैं हॉरिजॉन्टली मेजर करूंगा, ऐसे मेजर करूंगा, ऐसे हॉरिजॉन्टली। वर्टिकल के लिए प्रिंसिपल एक्सिस का फंडा, प्रिंसिपल एक्सिस के अगर ऊपर है पॉजिटिव है, प्रिंसिपल एक्सिस के अगर नीचे है तो नेगेटिव है। ऐसे डिस्टेंसेस में प्रिंसिपल एक्सिस और ऐसे डिस्टेंसेस में मिरर, मिरर के लेफ्ट और राइट। I hope आपको समझ में आया होगा। लेकिन उसमें एक चीज और ऐड कर लें, साइन आपको सिर्फ और सिर्फ only and only known quantities का ही आपको पुटअप करना है।
ऐसी क्वांटिटी जिनकी वैल्यू आपको पता हो सिर्फ उन्हीं का साइन कन्वेंशन यूज करना है। ऐसी क्वांटिटी जो अननोन है, जो आपको डिटरमाइन करनी है, उनका साइन कन्वेंशन हम नहीं रखते हैं, हम नहीं रखते हैं। ऐसी क्वांटिटीज जो नोन होती हैं सिर्फ उसी का साइन कन्वेंशन रखते हैं। ऐसी क्वांटिटी जो अननोन होती है उनका साइन नहीं रखते हैं, वो अपने आप आएगा सॉल्व करने पर। तो सॉल्व करने के लिए इक्वेशन चाहिए, वहां पे आती है mirror equation, one upon V plus one upon U equals to one upon F. ये है आपकी मिरर इक्वेशन जो आपके न्यूमेरिकल हेल्प करने, न्यूमेरिकल सॉल्व करने में बहुत हेल्प करेगा। अब इसमें u, v और f तो आप समझ ही गए हो, फोकल लेंथ वो तो हमने डिस्कस कर लिया। U क्या है? The distance of object from the mirror. अगर मैं बोल रहा हूं distance of object from the mirror, तो मैंने आपको पहले ही बताया मिरर से मेजर करना मतलब पोल से मेजर करना। Pole is the standard point जहां से हम डिस्टेंसेस सारे मेजर करेंगे। तो अगर मैंने लिखा है distance of object, that is means from pole, pole से लेके, और v क्या हो जाएगा? Distance of image. मैं एक बना के चलते हैं अपन। अगर मान लीजिए ये फोकस है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहां पे कहीं मैंने ऑब्जेक्ट रखा ए बी, ये मेरा पोल है, तो ये जो डिस्टेंस है ये है u। अब मान लो इसकी इमेज कहीं यहां फॉर्म हो जाती है, ये रियल इमेज फॉर्म करेगा, ऐसे ले लेते हैं ए डैश बी डैश। देखो बी की बी डैश और ए की ए डैश, रियल इमेज है क्योंकि अपसाइड डाउन हो गई है। तो ये जो डिस्टेंस लिया मैंने ये है v। I hope आप समझ गए होंगे u और v। Focal length आप जानते ही हो, फोकस से पोल का डिस्टेंस। तो ये फॉर्मूला आप यूज करेंगे और इनमें क्वांटिटी की वैल्यूज रखेंगे विद साइन कन्वेंशन। लेकिन साइन कन्वेंशन में उन्हीं का यूज करना है जो क्वांटिटीज नोन होंगी, जो क्वांटिटी की वैल्यू आपको पता होगा। अननोन क्वांटिटी का साइन कन्वेंशन हम नहीं रखते हैं। अब आते हैं लेक्चर का जो बेसिक स्टार्ट किया था कि भाई स्फेरिकल मिरर की क्या ज़रूरत है, प्लेन मिरर है तो सही। तो हमें क्यों ज़रूरत थी? हमने बोला था कि भैया हमें मैग्निफिकेशन नहीं मिलती ना, अगर हमें अपने अकॉर्डिंग कभी कभी ऑब्जेक्ट का साइज मतलब इमेज जो बनाएंगे अगर वो बड़ी बनानी है इमेज से तो भी पॉसिबल नहीं है, छोटी बनानी है तो भी पॉसिबल नहीं है, लेकिन यहाँ तो पॉसिबल है। तो यहाँ पर एक नया वर्ड आ जाएगा जिसको हम बोलेंगे मैग्निफिकेशन। यहाँ पर एक नया वर्ड आ जाएगा जिसको हम बोलेंगे मैग्निफिकेशन, जिसको हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करेंगे।
अगर स्मॉल एम नेगेटिव है तो वो रियल इमेज है और रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होती है। अगर मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है तो वर्चुअल इमेज है, वर्चुअल इमेज हमेशा इरेक्ट होती है। मैं फिर बात क्लियर कर देता हूं, मैग्निफिकेशन बाद में समझाऊंगा, पहले साइन समझ लीजिए। मैग्निफिकेशन का अगर वैल्यू माइनस में आ रहा है तो वो रियल और इन्वर्टेड इमेज है, अगर प्लस में आ रहा है तो वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज है। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला, सबसे पहला formula height of image upon height of object या फिर माइनस we upon you, या फिर minus v upon u. V is the image distance from the pole and u is the object distance from the pole. Magnification अगर आपको मान लो थ्री आता है, m equals to three, अगर आपको आता है m equals to minus three, let us suppose, और आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कई बार बोर्ड्स में कि what do you mean by if any image has m equal to minus three, उसकी मैग्निफिकेशन माइनस थ्री है। सबसे पहले उसका मतलब है माइनस साइन का कि सर ये रियल इमेज है और रियल इमेज इन्वर्टेड होती है, नेचर बता दिया। थ्री का मतलब है वो थ्री टाइम्स लार्जर है as compare to size of object. अगर साइज ऑफ इमेज ये ऑब्जेक्ट ये था तो ऐसे तीन पेन रखने पड़ेंगे आपको, ऐसे तीन रखने पड़ेंगे तब जाके इमेज बता पाओगे। थ्री का मतलब ये है कि साइज ऑफ ऑब्जेक्ट को आप ट्रिपल कर लो, इमेज मिल जाएगी। That means three, three times larger है, माइनस साइन उसका नेचर बता रहा है कि वो रियल एंड इन्वर्टेड। अब हम इसके बाद इसके जी मेन के स्टूडेंट्स के लिए और नीट के स्टूडेंट्स के लिए और एडवांस के स्टूडेंट्स के लिए इनमें एक चीज़ और डिस्कस कर लेते हैं जो है वेलोसिटी। वहां पर कई बार वो ऑब्जेक्ट को मूव करते हैं, इमेज भी मूव होगी क्योंकि इमेज और ऑब्जेक्ट रिलेटिव फॉर्म होते हैं, इनके डिस्टेंसेस जो हैं वो रिलेटिव हैं वाया this relation. इसमें सिर्फ एक ही चीज़ कांस्टेंट है, वो है फोकल लेंथ। फोकल लेंथ इसकी ज्योमेट्री पे डिपेंड करती है जो भी मिरर होता है। फोकल लेंथ उस मिरर का पार्ट है, जब तक आप मिरर चेंज नहीं करोगे उसकी फोकल लेंथ चेंज नहीं होगी, फोकल लेंथ कांस्टेंट रहती है। लेकिन v and u relative हैं, अगर u change होगा तो v change हो जाएगा। क्लियर है? फोकल लेंथ हमेशा कांस्टेंट रहती है अनलेस और अनटिल आप उस मिरर को चेंज नहीं करते हैं, क्योंकि वो मिरर की ज्योमेट्री से आती है। U और v relative distances हैं, अगर u change करोगे v change हो जाएगा। ठीक है जी, तो इसके लिए हम वेलोसिटी को डिस्कस कर लेते हैं। वेलोसिटी को डिस्कस करने के लिए <clears throat> इसी इक्वेशन को अगर आप डिफरेंशिएट करें तो ऑन डिफरेंशिएटिंग आपको क्या मिलेगा, वन अपॉन we का डिफरेंशियल। इसको डिफरेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू टी, तो हम जब डिफरेंशिएट करेंगे तो ये मिलेगा one upon minus one upon v square into d v by d t minus one upon u square d u by d t equal to zero. Zero क्यों मिला? क्योंकि फोकस जो है वो कांस्टेंट है, कांस्टेंट टर्म का डिफरेंशिएशन जीरो आता है। ये जो स्टूडेंट नीट वाले हैं उन्होंने भी मैथमेटिक्स जो आपको मैथमेटिकल टूल में समझाया गया है उससे यूज कर सकते हैं। मैंने सिंपली वन अपॉन एक्स वाला फॉर्मूला यूज किया है जो x to the power minus one बन जाएगा और x to the power n के फॉर्मूले से आप उसका डिफरेंशियल निकाल सकते हैं। सिंस मैं t के रिस्पेक्ट में कर रहा हूं तो इसलिए मुझे v का डिफरेंशियल करते समय dv by D T का भी मल्टीप्लाई करना पड़ता है। सेम है du by D T का मल्टीप्लाई। अब मैं इसको इंटरचेंज कर लेता हूं तो मुझे मिल जाएगा वन अपॉन we square और साथ साथ में dv by D T मतलब स्पीड ऑफ इमेज, तो मैं यहां पर लिख लेता हूं वेलोसिटी ऑफ इमेज को vi equals to, इसको उस साइड ले गया, one upon u square into v of object, velocity of object. तो अगर आप देखोगे velocity of image upon velocity of object जो आया वो कितना आया, minus v square upon u square. इसको अगर मैग्निफिकेशन फॉर्मूले से टैली किया जाए तो यही वैल्यू आपकी आ जाएगी माइनस मैग्निफिकेशन का square. So the ratio of the velocity of image to the object is equal to minus times the square of the magnification. ये बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है जो वेलोसिटी का रिलेशन है ऑब्जेक्ट एंड इमेज की। फोकस कांस्टेंट रहता है because it is the geometrical feature of any spherical mirror, वो चेंज नहीं कर सकते अनलेस और अंटिल आप जब तक मिरर चेंज नहीं करोगे। साइन कन्वेंशन की फोकस को लेके एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, फोकस अगर नेगेटिव मिल रहा है आपको, अगर फोकस आपको नेगेटिव मिल रहा है तो वो हमेशा कॉन्केव सरफेस होगा, हमेशा कॉन्केव सरफेस होगा। मैं इसको जनरलाइज कर रहा हूं, अगर फोकल लेंथ नेगेटिव है तो जिनका नाम भी कॉन्केव है वो सब फोकल लेंथ नेगेटिव के होंगे, चाहे वो मिरर हो या वो लेंस हो। फोकल लेंथ नेगेटिव है मतलब कॉन्केव सरफेस है, चाहे मिरर हो या लेंस, जनरलाइज कर दिया। अगर वो पॉजिटिव है तो वो कॉन्केव सरफेस, कॉन्वेक्स सरफेस है, चाहे वो मिरर हो या वो लेंस हो। अब आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे। आप कंफ्यूज क्यों होते हो? क्योंकि मिरर के लिए भी याद रखते हो और लेंस के लिए भी, जबकि दोनों सेम है। Focal length negative, concave surface, चाहे मिरर चाहे lens. Focal length positive, convex surface, चाहे मिरर या फिर लेंस। ठीक है, I hope यहां तक अब आपको पूरी चीजें क्लियर हो गई होंगी। लास्ट बात, अच्छे से पढ़ाई करें। किसी भी क्वेरी के लिए या कोई भी टॉपिक जो आप चाहते हैं मैं आपको एक्सप्लेन करूं, या फिर आपके न्यूमेरिकल्स जो टॉपिक से रिलेटेड हों मेरे साथ शेयर कीजिए, मैं बिल्कुल कोशिश करूंगा उनको अपलोड करूं।
न्यूमेरिकल मैं थ्योरी के अलग डिस्कस करता हूं, तो न्यूमेरिकल्स के लिए आप मेरे आने वाले वीडियोस देखिएगा, उसमें मैं अपलोड करूंगा। बोर्ड्स के लिए भी, जी मेन के लिए भी और जी एडवांस के लिए एंड नीट वालों के लिए भी। टिल then आप अच्छे से पढ़ाई करें, फोकस रहें। Thank you.